त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम्
राजस्थान के कोटा में हुए 104 बच्चों की मौत पर वाराणसी में विश्व हिंदू सेना के संस्थापक अध्यक्ष अरुण पाठक ने सामने घाट क्षेत्र स्थित महामृत्युंजय मंदिर में बच्चों के जल्द स्वस्थ होने की कामना व मृत बच्चों की आत्माओं की शांति के साथ साथ राहुल गांधी व प्रियंका वाड्रा के बुद्धि शुद्धि हेतु हवन पूजन कार्यक्रम का आयोजन किया, जिसमें वैदिक ब्राह्मणों द्वारा मंत्रोच्चार के साथ महामृत्युंजय का जाप कर हवन किया गया। आपको बता दें कि इस महामृत्युंजय यज्ञ का उद्देश्य राजस्थान के कोटा शहर में अस्पताल में मृत बच्चों की आत्माओं की शांति के साथ जो बच्चे अस्पताल में भर्ती हैं, उनके स्वास्थ्य लाभ की कामना थी।
हविः प्रजननं मे असुदसबीजगुं सर्वगणगुं सतये आत्मसनि प्रजासनि पशुसनि लोकसन्यभयसनिः अग्निः प्रजां बहुलां मे।
इसके साथ ही अरुण पाठक ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि राहुल गांधी व प्रियंका गांधी वाड्रा का यह बुद्धि शुद्धि यज्ञ किया गया है, क्योंकि कोटा में मृत बच्चों के लिए कुछ नहीं किया गया, ना ही उनके परिजनों से मिलने के लिए गई, जबकि दंगा करने वाले मुस्लिम लड़कों से मिलने के लिए प्रियंका वाड्रा लगातार पहुंचती रही हैं, जबकि राजस्थान में उनकी सरकार है। यही नहीं पूरे देश में घूम घूम कर प्रियंका वाड्रा आग लगा रही हैं।
जी, आपका नाम और परिचय।
मैं अरुण पाठक हूँ, संस्थापक विश्व हिंदू सेना।
अरुण जी, आज किस तरह का यज्ञ किया है और क्या मनोकामना है, भगवान से क्या प्रार्थना किया है?
आज हम लोगों ने भगवान महामृत्युंजय का जाप किया है, हवन किया है काशी के गंगा तट पर महामृत्युंजय धाम में, क्योंकि राजस्थान के कोटा में सैकड़ों की संख्या में नवजात शिशुओं का मृत्यु हो रहा है, तो उनको अकाल मृत्यु से टालने के लिए भगवान महामृत्युंजय से प्रार्थना किया है, जल्द से जल्द वो स्वस्थ होकर घर पहुँचे, इसका प्रार्थना किया है। क्योंकि कुछ लोग इस देश में घूम घूम के आग लगा रहे हैं। अभी jnu में पहुंच गई रात को 12 बजे आग लगाने प्रियंका गांधी वाड्रा, वो जामिया इस्लामिया के बच्चों को जो 30 साल के बच्चे जा कहती है कि मैं माँ हूँ, वो बच्चे हैं, और उनके शासित प्रदेश में नवजात शिशुओं की मृत्यु हो रही है, उस पर उनके जवान को लकवा मार गया है, वो गूंगी हो गई है। तो ये नौटंकी जो करती रहती है, लेकिन हम तो काशीवासी हैं और हम लोग जब पूरे विश्व पे संकट आता है, काशी खड़ा होता है, तो कोटा में नवजात शिशुओं की मृत्यु हो रही है। इस वजह से आज हम लोगों ने उसके तरह नकला, नकली आग नहीं लगाया है, असली अग्नि प्रज्वलित की है और वैदिक मंत्रों से महामृत्युंजय भगवान का जाप किया है और हवन किया है, ताकि जल्दी से जल्द बच्चे स्वस्थ होकर अपने अपने घरों को पहुंच सके, उनकी अकाल मृत्यु रुके।
रात को 12 बजे वो jnu पहुंच जाती हैं, लेकिन राजस्थान के कोटा में बच्चों की मृत्यु पर अब तक मौन बनी हुई है। REPORTERS PAGE की खास रिपोर्ट।